Welcome everyone. आज का हमारा पाठ है हम पंछी उन्मुक्त गगन के। आज इस पाठ के मैं आपको वन लाइनर्स क्वेश्चंस बता रही हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिए। पहला हमारा क्वेश्चन है, हम पंछी उन्मुक्त गगन के इस पाठ के रचयिता कौन हैं? तो इसके रचयिता हैं यहाँ पर शिवमंगल सिंह सुमन। आपको एक ऑप्शन चूज़ करने के लिए दे दिया जाएगा, तो इसका सही जवाब होगा शिवमंगल सिंह सुमन। आप हर क्वेश्चंस को नोट करके अपनी नोटबुक में फेयर नोट्स भी बना सकते हैं। आप ही के लिए क्वेश्चंस तैयार किए गए हैं। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप स्क्रीन पर देख लीजिए, तो पक्षी कहाँ का जल पीना पसंद करते हैं? अभी आपको पता होगा कि पक्षी कहाँ का जल पीना पसंद करते हैं, आपने पोइम पढ़ी है, तो इसका सही जवाब होगा नदी और झरनों का जल पीना पसंद करते हैं, यानी कि ऑप्शन थर्ड जो है वह इस प्रश्न का सही जवाब है। उसके बाद क्वेश्चन आता है, बंधन किसका है? बंधन किसका है? यहाँ पर श्रवण श्रृंखला जो उन्हें सोने की पिंजरे में रखा जाता है वह जो है उनके लिए बंधन का कार्य करता है। तो यहाँ पर भी थर्ड ऑप्शन जो है वह सही जवाब है। पंछियों के लिए श्रवण श्रृंखला बंधन का कार्य करती है और वो पिंजरे में रहना पसंद नहीं करते हैं। उसके बाद क्वेश्चन आता है, लंबी उड़ान में क्या क्या संभावनाएं हो सकती थी? तो इस प्रश्न का सही जवाब है, पहला ऑप्शन है क्षितिज की सीमा मिल जाती या सांसों की डोरी तन जाती, तो ये दोनों जवाब सही हैं। तो यहाँ पर भी ऑप्शन 3 जो है वो सही है, यानी कि ये जवाब भी सही है और ये भी सही है। अगर वो पक्षी उड़ान उड़ते तो उन्हें या तो क्षितिज की सीमा मिल जाती या उनकी सांसों की डोरी तन जाती, यानी वो मृत्यु को प्राप्त हो जाते। उनके सामने दो ऑप्शन थे उड़ने पर, उड़ान लेने पर, तो दोनों जवाब सही हैं। ये दोनों बातें हो सकती थी, ये वाला सही आंसर है। आशा करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
पक्षी क्यों व्यथित हैं? पक्षी क्यों व्यथित हैं? तो इसलिए देखिए इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, क्योंकि वे बंधन में हैं, क्योंकि वे बंधन में हैं, क्योंकि वे आसमान की ऊंचाइयों को छूने में असमर्थ हैं, क्योंकि वे अनार के दानों रूपी तारों को चुगने में असमर्थ हैं। तो आपको पता भी चल गया होगा कि उपयुक्त सभी जवाब सही हैं, क्योंकि आपने पोइम को पढ़ा है। तो पहला ऑप्शन भी ठीक है, दूसरा भी ठीक है, तीसरा भी ठीक है, और यानी कि उपयुक्त सभी सही हैं। तो सही जवाब है ऑप्शन 4। उसके बाद हम अपना एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर मैं वन लाइनर्स क्वेश्चंस बता रही हूँ आपको। इस कविता और कवि का नाम लिखना है। तो कविता का नाम है हम पंछी उन्मुक्त गगन के और कवि का नाम है शिवमंगल सिंह सुमन। इनके भी बहुविकल्पीय प्रश्न बन सकते हैं, इसीलिए आपको यह जानकारी बताई जा रही है। फिर प्रश्न आता है कि पक्षी कैसा जीवन जीना चाहते हैं, तो उत्तर में हम लिखेंगे पक्षी एक स्वतंत्र जीवन जीना चाहते हैं। पक्षी उड़ान के लिए क्या क्या बलिदान देते हैं? पक्षी उड़ान के लिए अपना घोंसला, डाली का सहारा सब कुछ न्योछावर करने को तैयार हैं। उनका मानना है कि ईश्वर ने उन्हें सुंदर पंख दिए हैं, इसलिए उनकी उड़ान में कोई भी बाधक ना बने। नेक्स्ट प्रश्न आ जाता है, अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए पिंजरे से आज़ाद होने के लिए व्याकुल हैं। पक्षी नदी और झरनों का बहता जल पीने, तेज गति से उड़ने वाले, उड़ान भरने, नीले आसमान की सीमा तक उड़ने, पेड़ की फुनगी पर झूलने और कड़वी निबोरियाँ खाने और अनार रूपी दाने चुगने के लिए पिंजरे से बाहर आना चाहते हैं। तो ये सारी इच्छाएं जो हैं वो बाहर आकर के पूरी करना चाहते हैं। मैं आपको फिर से कह रही हूँ कि आप नोट डाउन करके नोट्स बनाइए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बुक्स का नाम पूछते हैं। बुक्स बहुत हैं लेकिन पढ़ाई नोट्स से अच्छी होती है, तो आप जब नोट्स बनाएंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएंगे, सारे प्रश्न आपको लर्न भी हो जाएंगे और एकदम से आपको एग्जाम में मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। और जैसा कि आपको पता है अभी घर पर रहना ज़रूरी है। जो बीमारी चल रही है, बहुत बड़ी बीमारी जिसे नाम भी जिसका लेना सही नहीं कहा जा सकता है, तो मैं नाम भी नहीं लूँगी। तो आपको घर पर भी रहना ज़रूरी है, तो आप घर पर बैठ कर के सारी प्रिपरेशन कर लीजिए। Thank you for watching. अगर आपको किसी और चैप्टर के MCQ की नीड है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए हैं तो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you for watching.